last episode में हमने देखा था कि डेप्यूटी पैलेस मास्टर जियान और उसका बेटा जियान फेयू गू साउजुन की हेल्प से चेंजिंग को जान से मारने के लिए प्लान करते हैं, जिसके बारे में अंदाज़ा लगा करके पैलेस मास्टर मू अपनी बेटी मू किंगलैन को चेंजिंग की मदद करने के लिए कहता है। वहीं दूसरी तरफ जियान फेयू के प्लान के according Gu Shaojun Black Sun Palace के कई सारे पीक्स के जीनियस डिसाइपल्स को हराने के बाद चेंजिंग को भी चैलेंज करने के लिए उसके पीक पर पहुंच गया था। अब इस पार्ट के स्टार्टिंग में हम देखते हैं कि गू साउजुन चेंजिंग से फाइट करने के लिए तैयार हो जाता है, जिसे देख करके मू किंगलैन भी चेंजिंग को फाइट में जाने से पहले उसे सावधान रहने के लिए कहती है। हालांकि जब चेंजिंग गू साउजुन के सामने फाइट के लिए पहुंच जाता है, तब गू साउजुन खुद को ओवर एस्टिमेट करते हुए चेंजिंग से कहता है, तुम पहले अटैक कर सकते हो। यह सुन करके चेंजिंग एक स्लैश अटैक करते हुए कहता है, ठीक है, फिर मैं स्टार्ट कर सकता हूँ। हालांकि गू साउजुन इसके स्लैश अटैक को बेकार करते हुए कहता है, तुम्हारा अटैक तो सच में इंटरेस्टिंग था। यह कहने के साथ में ही वह अपनी शॉर्ट टेक्निक को एक्टिवेट करके कई सारे क्लोन्स के साथ में चेंजिंग के ऊपर अटैक करता है। लेकिन हमें दिखाते हैं कि चेंजिंग भी अपनी कल्टीवेशन को एक्टिवेट करके सबसे पहले शैडो सॉर्ड स्टेप्स का इस्तेमाल करके उसके अटैक्स को डॉज करता है। वहीं दूसरी तरफ गू साउजुन यह देख करके कहता है, या तो हेवन लेवल की बस एक नॉर्मल सी टेक्निक है, इसलिए मैं देखना चाहूँगा कि चेंजिंग आखिर में तुम मेरे होली सॉर्ड टेक्निक को कैसे डिफेंड करते हो। यह कहने के बाद जैसे ही गू साउजुन अटैक करने के लिए तैयार होने लगता है, उसे देख करके चेंजिंग भी तुरंत जिंग जुआन सॉर्ड टेक्निक को एक्टिवेट करता है और अपने इस अटैक से गू साउजुन के अटैक को बेकार कर देता है। इधर गू साउजुन को ऐसा होता हुआ देख करके काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आता है, इसलिए वह चेंजिंग के ऊपर चिल्लाते हुए कहने लगता है, तुम्हें ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है। यह कहने के साथ ही गू साउजुन किसी दूसरी और पावरफुल टेक्निक का इस्तेमाल कर देता है, जिसकी वजह से हम देखते हैं कि आसमान के अंदर से स्पिरिचुअल शॉट्स तेजी से चेंजिंग के ऊपर अटैक करने लगते हैं। तभी हमारा सीन शिफ्ट होकर के जियान फेयू के ऊपर आता है, जो यह फाइट देख करके मुस्कुराते हुए सोच रहा होता है, चेंजिंग ने गू साउजुन को अपनी अल्टीमेट स्किल्स का इस्तेमाल करने के लिए मजबूर कर दिया, लेकिन इसका मतलब यह भी है कि चेंजिंग अब तुम मरने वाले हो। साथ में हमें यह भी दिखाते हैं कि मू किंगलैन भी यह फाइट चुपचाप देख रही होती है, लेकिन तभी चेंजिंग को गू साउजुन के सारे अटैक्स को डॉज करता हुआ देख करके इस फाइट को देखने वाले डिसाइपल्स आपस में बात करने लगते हैं कि उन्हें उम्मीद नहीं थी कि चेंजिंग इतनी देर तक फाइट में सर्वाइव कर सकता है, इसलिए उसकी स्किल्स को देख करके कोई भी बता सकता है कि वह सच में काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड है। इस पर एक डिसाइपल कहने लगता है, तुम लोग सही कह रहे हो, क्योंकि गू साउजुन और चेंजिंग दोनों ही स्टार बॉडी रिल्म के लेवल सिक्स पर हैं, लेकिन इसके बावजूद भी चेंजिंग जिस तरह से सॉर्ड इंटेंट को रिलीज करके फाइट कर रहा है, उसे देख करके लगता है कि चेंजिंग सच में माउंट आई जुआन को ज्वाइन करने में सक्सेसफुल हो जाएगा। तभी हमें फिर से जियान फेयू को दिखाते हैं, जो यह सबको सुन करके गुस्से में चिढ़ रहा होता है। इसके बाद हमारा सीन शिफ्ट होकर के फिर से गू साउजुन के ऊपर आता है, जो चेंजिंग के लगातार डॉज करने की वजह से परेशान होकर के अपने किसी और टेक्निक को एक्टिवेट करते हुए कहता है, चेंजिंग तुम मरने के लिए तैयार हो जाओ। हालांकि इस अटैक के एक्टिवेट होते ही हम देखते हैं कि यहाँ के सारे डिसाइपल्स के सॉर्ड आपस में रेजोनेट करने लगते हैं। तब मू किंगलैन भी थोड़ा बहुत टेंशन में आकर के सोचती है, या तो सॉर्ड इंटेंट का एक दूसरा लेवल है, मगर तभी हमें चेंजिंग को दिखाते हैं जो बिल्कुल भी डर नहीं रहा होता है। उल्टा वह सोच रहा होता है कि जब मैंने Secret Divine Art स्क्रॉल की दो और नई टेक्निक्स को प्रैक्टिस किया था, तब मेरी white light tiger sword technique break through होकर के गू साउजुन के लेवल से भी ऊपर चली गई थी, इसलिए मुझे गू साउजुन के सॉर्ड इंटेंट से डरने की ज़रूरत नहीं है। यह सोचने के बाद हम देखते हैं कि जैसे ही गू साउजुन अटैक करता है, चेंजिंग भी अपने व्हाइट सॉर्ड टेक्निक का इस्तेमाल करते हुए उसके अटैक को बेकार करता हुआ सीधे उसे डैमेज भी कर देता है, जिस वजह से हम देखते हैं कि गू साउजुन घायल होने के बाद ज़मीन पर गिर जाता है।
वहीं लोग यह देख करके हैरान हो जाते हैं कि एक्चुअल में चेंजिंग सच में जीत गया है। इधर गू साउजुन खुद को संभाल करके कहता है, आखिर में तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई कि तुमने मुझे घायल किया? तब चेंजिंग कहता है, फाइट करते समय मेरी सॉर्ट के पास भी आंखें नहीं है, इसलिए अगर तुम मुझे नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकते हो तो क्या तुम्हें नहीं लगता है कि फाइट में तुम भी घायल हो सकते हो? ऊपर से शायद तुम भूल गए हो, तुमने हान जाओ जियान के साथ में दूसरे लोगों को भी बहुत बुरी तरह से घायल किया है। वहीं अगर लू सी युआन की बात करें तो वह अब भी तुम्हारे मैच के बाद रिकवर करने की कोशिश कर रहा है। यह सब कुछ कहने के बाद चेंजिंग सीधे सीधे कहता है, तुम मुझसे फाइट में हार गए हो, इसलिए छोटी मोटी चोट तो बहुत नॉर्मल है, लेकिन फिर भी अगर तुम किसी को ब्लेम करना चाहते हो तो तुम्हें खुद को कमज़ोर होने के लिए ब्लेम करना चाहिए। इधर यह सब कुछ सुन करके गू साउजुन गुस्से में फिर से अटैक करता है, लेकिन चेंजिंग फिर से उसे बहुत आसानी से डिफेंड करके पीछे ढकेल देता है। हालांकि यह देख करके जियान फेयू तुरंत गू साउजुन को संभालता है, जिस पर गू साउजुन फेयुन से कहने लगता है, सीनियर, चेंजिंग ने मुझे लगभग जान से मारने की कोशिश की है, इसलिए आपको मेरा बदला लेने के लिए उसे जान से मार देना चाहिए। इधर यह सुन करके जियान फेयू थोड़ा बहुत हिचकिचाता है, मगर गू साउजुन उससे कहता है, अगर तुम यहाँ पर उसे जान से मारते हो तो जो कुछ भी होगा उसके बारे में मैं संभाल लूंगा। तब हम देखते हैं कि यह सुनने के बाद जियान फेयू चेंजिंग से कहने लगता है, शायद तुम्हें गू साउजुन के आइडेंटिटी के बारे में नहीं पता है, इसलिए मैं तुम्हें बता दूं कि तुम्हारी आइडेंटिटी के साथ में गू साउजुन को नुकसान पहुंचाना एक बड़े क्राइम के रूप में होगा, इसलिए तुम्हें अब मरने के लिए तैयार हो जाना चाहिए। यह कहने के साथ में ही जियान फेयू अपनी कल्टीवेशन को रिलीज करते हुए कहता है, मैं जूनियर गू साउजुन को नुकसान पहुंचाने के लिए इस एरोगेंट डिसाइपल को जान से मारने वाला हूं। हालांकि इस पर हमें दिखाते हैं कि जियान फेयू की कल्टीवेशन स्टार सोल रिल्म के लेवल सेकंड पर होती है, जबकि दूसरी तरफ उसे फाइट के लिए तैयार देख करके मो किंगलैंड भी सामने आ जाती है और चेंजिंग को प्रोटेक्ट करते हुए कहती है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि चेंजिंग की आइडेंटिटी क्या है, लेकिन अगर वह ब्लैक सन पैलेस का डिसाइपल है तो फिर गू साउजुन भले ही नोबल फैमिली से बिलोंग करता होगा, वह भी चेंजिंग को नुकसान पहुंचाने की हिम्मत नहीं कर सकता है। लेकिन अगर तुम कल्टीवेटर्स की दुनिया की बात कर रहे हो तो मैं तुम्हें बता दूं कि कल्टीवेटर्स की दुनिया में केवल स्ट्रांग लोगों की ही बात सुनी जाती है, जिस वजह से कमजोर लोगों को हमेशा पिटने के लिए तैयार रहना चाहिए। इधर जियान फेयू मो किंगलैंड को बीच में देख करके उससे कहता है, भले ही तुमने स्टार सोल रिल्म के कल्टीवेशन में ब्रेक थ्रू किया है, लेकिन फिर भी अभी के लिए तुम्हारे लिए स्टार सोल रिल्म बस नाम के लिए ही ब्रेक थ्रू है, इसलिए तुम मुझे नहीं रोक सकती हो। इस पर मो किंगलैंड कहती है, ठीक है, अगर तुम कह रहे हो तो तुम अपनी आंखें खोल करके देखो और खुद डिसाइड करो कि मैं तुमसे फाइट कर सकती हूँ या नहीं। यह कहने के साथ ही मो किंगलैंड भी अपने स्टार सोल रिल्म के सेकंड लेवल की कल्टीवेशन को रिलीज करके दिखाती है, जिसे देख करके जियान फेयू हैरान होते हुए कहता है, यह तो इम्पॉसिबल है, क्योंकि ऐसा कैसे हो सकता है कि तुमने इतने कम टाइम के अंदर ही स्टार सोल रिल्म के लेवल सेकंड पर ब्रेक थ्रू कर लिया। तब मो किंगलैंड कहती है, जियान फेयू, अगर तुम ऐसा कुछ नहीं कर सकते हो तो इसका बिल्कुल भी यह मतलब नहीं है कि मैं भी ऐसा नहीं कर सकती हूँ। इसी के साथ हमें दिखाते हैं कि जियान फेयू को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है। साथ में अब यह सब कुछ देखने वाले डिसाइपल्स कहने लगते हैं कि सीनियर सिस्टर मो किंगलैंड तो सच में काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड हैं, क्योंकि वह बीस साल की होने के बावजूद भी स्टार सोल रिल्म के लेवल सेकंड पर ब्रेक थ्रू कर चुकी हैं। वहीं कुछ लोग यह भी बात करने लगते हैं कि यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि सीनियर सिस्टर मो किंगलैंड ने कुछ दिनों पहले ही स्टार सोल रिल्म में ब्रेक थ्रू किया था, जिसके बाद वह इतनी जल्दी सेकंड रिल्म में ब्रेक थ्रू कर गई, इसलिए कल्टीवेशन की यह स्पीड बहुत ही ज़्यादा टेरिफाइंग है।
ऊपर से हम यह भी देखते हैं कि यह सुनने के साथ ही डिसाइपल्स कहने लगते हैं, सच में सीनियर सिस्टर मो किंगलैंड की कल्टीवेशन स्पीड तो जियान फेयू से भी ज़्यादा तेज है। हालांकि अभी तक माउंट आईजुआन पर जियान फेयू को सबसे जीनियस डिसाइपल मानते थे, लेकिन ऐसा लगता है कि अब सीनियर सिस्टर मो किंगलैंड को जीनियस डिसाइपल का टाइटल मिलने वाला है। इसके बाद हमारा सीन शिफ्ट होकर के जियान फेयू के ऊपर आता है, जो यह सारी बातें सुन करके चिढ़ तो रहा होता है, लेकिन फिर भी वह मुक इंग्लैंड से कहने लगता है, तुमने जरूर स्टार सोल रिल्म के सेकंड लेवल में ब्रेक थ्रू करने के लिए किसी न किसी बाहरी ट्रेजर का इस्तेमाल किया है, इसलिए तुम बताओ क्या तुम स्टार सोल रिल्म के सेकंड लेवल पर होने के साथ में मुझे हरा सकती हो। या कहने के साथ ही जियान फेयू अपनी इमोर्टल सॉर्ड टेक्निक से अटैक लॉन्च करने के लिए तैयार हो जाता है, जिसकी वजह से हम देखते हैं कि उसके ऊपर एक बहुत ही बड़ी स्पिरिचुअल सॉर्ड अटैक लॉन्च करने के लिए तैयार होती है। वहीं दूसरी तरफ मो किंगलैंड उसे अटैक के लिए तैयार देख करके अपनी टाइची व्हील टेक्निक को एक्टिवेट करती है, जिसे देखते ही जियान फेयू सोचने लगता है, भले ही मेरी इमोर्टल सॉर्ड टेक्निक काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है, मगर फिर भी वह टाइची व्हील के सामने डिस्ट्रॉय होने के लिए बनी है, इसलिए अगर मैं केवल अपनी कल्टीवेशन फाउंडेशन का इस्तेमाल करके उसे डोमिनेट नहीं कर पाता हूँ तो मैं हार जाऊँगा। इसी के साथ में हम देखते हैं कि अब जियान फेयू शांत होकर के कहता है, मुक इंग्लैंड, इससे क्या फ़र्क पड़ता है कि तुमने किस तरह से कल्टीवेशन में ब्रेक थ्रू किया है, क्योंकि तुम भी एक स्टेबल फाउंडेशन वाली कल्टीवेशन को नहीं हरा सकती हो। और रही बात हम लोगों के यहाँ पर आने की, तो बस मैं यहाँ पर टेस्ट के नाम पर चेंजिंग को चेक करना चाहता था, वहीं हमने ऐसा कर लिया है, इसलिए मुझे नहीं लगता है कि अब हमारे यहाँ पर रुकने का कोई मतलब है। या कहने के साथ में ही जियान फेयू शांत होकर के गू साओजुन को अपने साथ लेकर के वापस चला जाता है। इधर मुक इंग्लैंड उसे जाता हुआ देख करके सोचने लगती है, अच्छी बात यह है कि मैं उसे इस बार डराने में सक्सेसफुल हो गई, नहीं तो जहाँ तक मेरा अंदाजा है अगर मैं उससे फाइट करती तो अभी मैं उसे हरा नहीं पाती। इसी के साथ हमारा यह एपिसोड यहीं पर एंड होता है। So I hope you guys like this video and subscribe my channel. और अगर आपने लास्ट पार्ट ना देखा हो तो लेफ्ट वाली वीडियो पर क्लिक करके देख सकते हैं।